आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ dahi aloo की बहुत ही स्वादिष्ट सी recipe. Hello friends, welcome to my channel. आज बनाएँगे dahi wale aloo. dahi ke aloo बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है 250 ग्राम दही है और ये बहुत ज़्यादा खट्टी दही नहीं है, घर की जमी दही है और इसे मैंने अच्छे तरीके से फेंट लिया है। तो इसमें थोड़ा सा खट्टापन होना चाहिए, बहुत ज़्यादा खट्टी दही नहीं होना चाहिए। तो दही में पहले हम आलू डालेंगे और ये मैंने तीन आलू काट करके लिए हैं, बॉयल आलू हैं। थोड़ा सा चाट मसाला, इससे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन जाते हैं dahi aloo. थोड़ा सा हरा धनिया, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से ले सकते हैं। दही में आलू और मसालों को मिक्स कर लेंगे ताकि ये अच्छी तरीके से मिल जाए। dahi aloo खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं और बनाने में टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है, ये फटाफट से बनके तैयार हो जाते हैं। बस आपके यहाँ बॉयल आलू होना चाहिए। दो मिनट वाली रेसिपी है। तो इसके लिए बघार तैयार कर लेते हैं। कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल गर्म हो चुका है। एक चम्मच राई डालेंगे और राई को अच्छी तरीके से चटकने देंगे। आधा चम्मच जीरा डालेंगे। अब यहीं पे हम हरी मिर्ची और लहसुन डालेंगे। तो मैंने चार कली लहसुन की बारीक बारीक काट के ली है और एक हरी मिर्ची काटी है। अब करी पत्ता भी ऐड कर देंगे। करी पत्ता से दही में बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। तो लहसुन मिर्ची और करी पत्ता हमारे अच्छे तरीके से भुन चुके हैं। एक प्याज को मैंने पतला पतला कट कर लिया है। अब प्याज को भी हम भून लेंगे और प्याज को हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। प्याज को हम एक से दो मिनट ही भूनेंगे। हमें इसका कलर बिल्कुल चेंज नहीं करना है प्याज का। और प्याज में क्रंचनेस बनी रहनी चाहिए। प्याज को हमने एक से दो मिनट के करीब भून लिया है धीमी आंच पे। अब हम मसाले ऐड कर देंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर। मसालों को हम अच्छे तरीके से प्याज के साथ मिक्स कर लेंगे और इन्हें हमें एक मिनट तक भून लेना है ताकि मसालों का कच्चापन निकल जाए। गैस की फ्लेम को धीमा कर रखा है, जैसे कि मसाले हमारे जले ना। मसाले भुन चुके हैं और आप देखिए कलर कितना प्यारा आया है। अब यहीं पे हम थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर देंगे और हरा धनिया को भी हम मिक्स कर लेंगे मसालों के साथ। तो बघार हमारा तैयार हो चुका है। अब गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और बघार को दही में मिला लेंगे। बघार को हम दही में मिक्स कर देंगे।
बघार को हम दही के साथ अच्छी तरीके से मिला लेंगे ताकि सारा मसाला दही में और आलू में मिक्स हो जाए। और इस तरीके से आप dahi aloo बना करके देखिएगा, इतने ज़बरदस्त बनते हैं, इतना इसका स्वाद मतलब गजब का आता है ना। आप इसे राइस, roti, पराठे किसी के भी साथ खाइए, इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त लगता है। थोड़ा सा हरा धनिया से मैंने dahi aloo को गार्निश कर दिया है। और आप इस तरीके से बना करके देखिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको dahi aloo की recipe कैसी लगी। लाइक शेयर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं आपसे फिर मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।